ये है बिहार जहां कॉलेज की छट पर सारे स्टूडेंट परिक्षा देते नजर आ रहे हूंगे कोई मोबाइल तो कोई चीट लिए छट पर परिक्षा दे रहा था यहां गौर करने वाली बात ये है कि कोई भी टीचर इन बच्चों को रोक टोक करते नहीं दिखाई दे रहे थे बलकि बच्चे अपने अपने गुट के साथ का सल्ली में परिक्षा दे रहे थे एक बार आप इस पूरे वीडियो को देखिए स्क्राइस चाहिए से जाओ टीच्जाचा run स्क्राइस करेशा आपको बार्टो्ड़ कोई भी बूल स्क्राइस रखज़ ढक्ति हुआरन में वाइस आपकोई आपको औरिक्रा-णित स्क्राइस पूर खुआ को आपकोई आई दिन ऐसे वीडियो सामने आते रहते हैं हाली में 12 फिल्म मूवी में भी एक ऐसा सीन दर्शाया गया था जहां परिक्षा में नकल करते विद्या थी दिखाई दिये थे लेकिन सोचने वाली बात है कि आज के समय में भी बच्चों को अगर नकल करने की जरूरत पड़ रही है तो इन बच्चों का भविश्य क्या होगा तिलका मांजी भागलपूर कॉलेज के ललित नरायन भोकर जा महिला कॉलेज भमरपूर में सनातक सेमेस्टर वन की परिक्षा के दोरां स्टूडेंट ने खुले मैदान और छत पर दरीप पर बैट कर परिक्षाय दी पता दे के यहां नवगचिया के बनारसी लाल मारिज्य कॉलेज के स्टूडेंट का सेंटर बनाय गया था सनातक सेमेस्टर वन की परिक्षा 8 जन्वरी से शुरू होनी थी जो 16 जन्वरी तक चलने वाली थी पहली पाली में डिजिटल मार्केटिंग की परिक्षा है थी इसमें 600 विद्यार्थियों ने खुले आसमान के नीचे परिक्षा दी दूसरी पाली में कम्यूनिकेशन इन लाइफ की परिक्षा थी जिसमें 400 विद्यार्थियों ने परिक्षाएं दी विद्यार्थियों ने नकल भी जम करकी कोई किताब तो कोई मोबाइल और नोट से नकल करते पाया गया यहां तक कि टीचर भी विद्यातियों की मदद करते नजर आए बाहर और छट पर बैठे छात्र छात्राएं इस तरह से परिक्षा दे रहे थे कि लगी नहीं रहा था कि कॉलेज में परिक्षा चल रहा हो वाईरल विडियो में साफ तौर पर देखा जा सकता है कि किस तरह से छात्र और छात्राएं खूले चट पर बैठ कर परिक्षा दे रहे हैं सभी मोबाइल और नोर्ट से देख कर परिक्षा दे रहें थे कुल मिलाकर परिक्षा के नाम पर बिहार में मजाग दिखाई दिया. झाल झाल बिहार में में के नाम पर बॉक्पर बिहार में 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 दिए दिए.